आज का जो टोपिक है वो है हमारे पास जिसका था मुझे इंतजार जिसके लिए दिल था बेकरार वो गरी आ गई है मार देना है तुझको या मर जाना है मुझको टोपिक का है इंतजार फस्ट यर कमिस्ट्री पेपर पैटरन पेरिंग सकीम एंड गैस पेपर टुथाउजन नाइनटीन ठीक है FSC जो नोंने कियोगी उन्होंने एक सब्जेट रखा होगा कमिस्ट्री का और समझ उनको कखनी आ रही होगी कि हमने कमिस्ट्री फस्ट यर कमिस्ट्री के स्लेबर्स को कभी देखा है कभी पूरी बुक का और विउ किया है कभी बुक को हमने सफे ऐसे से किये हैं नहीं कतन नहीं कियोंगे लेकिन अब आज का जो वक्त है अब आप लोगों ने पढ़ना शुरू कार देना है पढ़ना भी किस लिहाद से है जिस लिहाद से मैं आपको बताता जाओंगा उस लिहाद से आपने किसी जगा पे रैट डाउन का लेना है सबसे पहले सारे काम छोड़के मुबाइल छोड़के दुनिया का हर एक काम छोड़के फिल्म छोड़के ड्रामा छोड़के मरकर छोड़के हर एक सीज छोड़के आपने सबसे पहले इस table को देखे इस table में आपको क्या नज़रा रहा है गूर से लिखे जड़ा इस table में आपको chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, 5, 6, प्लिक सैंसों एलेवनध चाप्टर आपको इस कमिश्टी की बुक में नजर आएंगे ठीक है अब उसमें से उसमें से शोड गॉस्टेंस भी आएंगे उसमें से मारे पास लुग कुछेंस भी आएंगे अब इसको आपने एपरेश कैसे करना है रहा तो लिए आप आपने 1 to 11 जिसमें से आएंगे एमसी को जिसमें से आएंगे जिसमें से आएंगे मारे पास लोग कस्टिन आपके साथ मैं डिसकर करूंगा शोट कस्टिन को आपके साथ डिसकर करूंगा लोग कस्टिन को और मैं ओवर्वियू दूंगा आपके पास MC Cruises का तो सुन लें आपके पास जो टोटल पेपर आएगा वो आएगा आपके पास टोटल मार्क्स जो है आपके पास कितने आएंगे बताएं ज़रा 85 85 मार्क्स का आपके पास टोटल मार्क्स पेपर आएगा कमिस्ट्री का ठीक है है उसकी डवियंस कैसी होगी मारे पास सबसे पहले मारे पास आएगा objective objective examiner क्या करेगा बचे तकरिबं इस पहला कृषियों में इस तरह कृषियों में requirements कारेगा श about gonna čूरू काड़एंगा धीर ंंको अअच्ट को उसका पता होगा वो तो एकुरेट जलदी लगाना शुरू कर देंगे और जिनको मेरा जो पेपर है वो फूर्थ बच्ची के साथ मैच हो रहा है मैं ऐसा करता हूं पहले जड़ा वाटर पी की आता हूं फिर जड़ा वाश्रू कर गया थीक होगी तो उनसे जड़ा हैल्प लेके आता हूं हमारे पास होगी objective objective में आपके पास mcq कितने आएंगे mcq multiple choice questions आपके पास आएंगे यह total 17 ठीक हो गया इसके बाद हम बात करते हैं subjective की subjective subjective में आपके बाद 2 section आएंगे एक आएगा आएगा आपके पास ladies and gentlemen क्या आएगा section 1 और एक आएगा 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 पास section 2 section 1 में आपसे क्या पूच जाएगा section 1 में आप से पूच जएगा चोट चोट स rapidement and section 2 में आपसे क्या पूच जाएगा year day long short questions me work sayLong question we discuss करूँ गा section वान में आपके question number seven question number two पूच जाएगा question number three पुछा जाएगा question number four इसके में question number five six seven eight and nine ठीक है इसमें आपने कितने time करने है उसको भी हम discuss करेंगे इसको आपने कितने time करने है उसको भी हम discuss करेंगे objective हमारे पास बनेगा question number one ठीक हो गया 85 total marks mc को 17 नंबर short question question number two question number three question number four 44 marks and अभी हम discuss करेंगे detail में discuss करेंगे कहीं में जहिएगा यहीं पर रहिएगा और दिल लगाकर वीडियो को देखिएगा और खुब share कीजिएगा question number five question number six seven eight यह होगे मारे पास complete overview paper pattern जैसे मैंने आपको पहले बताया था आपके पास total marks कितने आएंगे आपके पास total marks रहेंगे 85 नंबर दा ताड़े को पेपर आना है ठीक है अब उसमें से मैंने आपको बताया था question number two आना है उसमें से मैंने आपको बताया था question number three आना है उसमें से मैंने आपको बताया था कि question number four भी आना है और long question की discussion थीक है अब हम बात करते है question number two की question number two सुनने boys and girls बाबाजी के questions नहीं बाबाजी नहीं बाबाजी नहीं teachers के questions question number one question number one के आपके पास total कितने पास हैंगे one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve ठीक है आपके पास question number two के कितने question आएंगे आपके पास ladies and boys total twelve parts आएंगे जिस में से कितने solve करने है total twelve parts में से कितने solve करने है total twelve parts में से सिर्फ eight questions करने है ठीक है अब ये eight questions कहां से आएंगे ये वाले eight questions आपके पास आएंगे chapter number one chapter number one two three and eight में से आएंगे ठीक है total आपके पास questions किसकी chapter में से आएंगे total आपके पास twelve parts आएंगे जो के chapter one two three और eight को cover करेंगे chapter one अब देखें इस table पे आएंगे table one से कितने हैंगे chapter one से कितने हैंगे तीन चोड़ करेंगे चैप्टर नंबर बाट से तीन चोड़ करेंगे और वह कौन से आएंगे चैप्टर नमबर 1, 2, 3 यानि के चैप्टर नमबर 1 से 3 questions आएंगे आपके पास चैप्टर नमबर 1 के और चैप्टर नमबर 1 के जो आपके पास important short questions है तो उसके निशान लगाएं किसी page पे लाजमी लिखते जाएं पैंसले, rubber, sharpener, open your bags and write down my question immediately this is my order सबसे first one is what is molecular iron? molecular iron क्या होता है? how its formula? और इसका formula किस तरहां बनता है? what are isotopes? isotopes क्या होते हैं? isotopes क्या होते हैं? isotopes क्या होते हैं? ऐसा atomic number जिसका same हो और atomic number जिसका different हो atomic mass different हो atomic number same हो it is called isotopes जी जी उतना भी मुझे आता है write down any more method use of the separation of isotopes isotopes को अलाइदा करने के तरीके लिखिए बताइए ठीक है? यह काफी लेंदी है इसको आप देख लें define empirical formula and gives two examples empirical formula क्या है? इसकी example लिखिए sugar लिख लें ठीक है? define the molecular formula how it is related to empirical formula differentiate between empirical and molecular formula calculate gram atomics in 0.1 gram of sodium at mass of sodium is 23 what is Avogadro number? Avogadro number क्या है? 6.0677 multiple 10 days के बाद 27 questions होने बस give equation to relate the Avogadro number and mass of an element ठीक है? इसके बाद यहां पे हमारे पास chapter number 1 के important तरीन MCQs हैं इस में से 100% DC में से आएगा इस से बाहर एक भी question नहीं आएगा inshallah taala ठीक है? अब chapter number 2 तो बाद पिद्धा सा chapter है लेकिन इस पिद्धे वाले chapter में से कितने short question आपके पास आने है इस पिद्धे chapter में से आपके पास दो short question आने हैं इस पिद्धे chapter में से दो आपके पास important short question है वो क्या है आपके पास why is there a need to crystallize the प्रोडेक्ट यहां से पहले लिख ले वन एंड टू चैप्टर नमबर टू से आपके पास शोट कसन आएंगे वाट इस्ट क्रिस्टलाइज क्रिस्टलाइज इसम राइड दन नेम्ड वेरियस स्टेप्स गिव दा साइलन फीचर ओफ एन आईडियल सोल्वेंट यूज इन अंडेजाइरेबल अंडेजाइरेबल कलर्स आर सेप्रेटिड प्रोमा क्रूड सबस्टेंस डिफाइन सब्लिशन विद एन एग्जैंपल सब्लिमेशन ठीक है यहां से होगे मारे पास चैप्टर नमबर टू के सिर्फ दो शोर कसन आने हैं याद रखें हमने किसकी चैप् कितने होगे हैं मैं याद रखें मैं आप को सारे चैप्र के इंप्रटन शोर्कन भी बताओंगा लाज्मी आपने स बीडियों को सिर्फ नहीं करना बस में कुन्स अप्री करें तथेंगाट इनकार अप्रवेश कर्या ला संतिए हुआ लगाटाटिए खेली वह खेलीजिजेह loves इंह लिसे मैं प्रश अत्मॉछ त्म मोलियमिस Dağ M क्यूब प्रूब एड पी एम ओवर और एम डिफान एवोगेडरो लाव विद्टू सूटेबल एक्जम्पल्स ठीक है यहां भे हमारे पास चैप्टर नमबर थ्री से कितने चोड़ कसन आएंगे चैप्टर नमबर थ्री से देखे हमने कितने डेम्द करने हैं तीन यहां से होगे दो यहां से होगे और तीन यहां से होगे ठीक हो गया तीन और तीन च्छे च्छे और दो आठ और हमने अटेम्प्ट भी कितने करने हैं सिर्फ एट अगर आप चैप्टर बन को अच्छे तरीके से कर ले और चैप्टर टू को अच्छे तरीके से कर ले और यहां भी हमारे पास complete एक chapter होता है, अगर आप chapter 1, chapter 2, chapter 3 के ही short question यही वाले जो मैंने भी आपको दिखाए हैं, अगर आप यही का लें तो easily आपके 8 question attempt हो जाएंगे, इसके बाद हम बात करते हैं chapter number 8 की जो बड़ा ही important chapter है, वहां से short questions भी आएंगे, वहां से एक long question भी आएगा, 1, 2, 3, 4, यह आएंगे आपके बाद chapter number 8 से, ठीक है, अब chapter number 8 से जो important short questions है, वह क्या है, वह हम अभी आपको बताते हैं, जीम निकलाएंगे, यह आपने 10th में पढ़ा होगा, differentiate between reversible and reversible reaction, state law of mass, write down the equilibrium constant expression for the dissociation of PCL, how the direction of reversible reaction, any instance can be determined by KC value, ठीक है, यहां पर हमारे पास complete होते हैं, chapter number 8 के short question, जीम अगर आप इस वीडियो को complete देखना चाहते हैं, जीमें English, उर्दू, math, physics, chemistry, bio, computer science, इस्लामिया अधर, compulsory के short questions को, long questions को, बहुत detail के साथ discuss किया रिया है, सबसे पहले आप बात करते हैं, English ही, English में क्या बताया किया है, short stories, plays, points, reverend, contacts, moral stories में आपको दिखाते हो, साथ साथ यह देखें, यह हमारे पास first year, English short stories, important short questions, सबसे पहले हमारे short stories, button, button, clearing in the sky, dark, lesson 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ठीक है, इसी तरह अगर आपके पास 15 lessons है, तो 15 lessons के important short questions है, ठीक है, इसके बादे मारे पास क्या है, plays, plays के 3 plays है, तीनों plays के important हमारे पास short questions है, फिर important pair of words है, फिर application letter है, इसके बाद points के question answers है, इसके बाद हमारे पास 1 to 20 points के important short questions है, इसके बाद हमारे पास क्या है, देखें, हांजी, reference to the context है, reference to the context के बाद हमारे पास moral stories है, इसके बाद translation है, यह मारे पास complete English के notes है, short stories, plays, poems, moral stories, punctuation, reference to the context, ठीक है, जी हमारे पास first year important multiple choice question, जो के past paper से collect किये गी है, हमारे पास सबसे पहले क्या है, English है, उर्दू है, Islamiyad compulsory है, physics है, chemistry है, biology है, computer science है, and maths है, सबसे पहले मैं आपको दिखातो, English के MCQs है, हमारे पास, सबसे पहले synonyms, यह है, हमारे पास one to twenty, chapter number one के important MCQs, इसके बाद है, हमारे पास choose the correct answers, यह आपको आएगी five marks की, इसके बाद है, हमारे पास forms of verbs, ठीक है, chapter one है, हमारे पास chapter two है, chapter three है, इसी तरह हमारे पास है, chapter four, इस lesson है, total आपके पास fifteen lesson है, fifteen lesson के synonyms है, तोर इसके साथ हमारे पास choose the correct answers है, और इसके साथ हमारे पास fifty important forms of verbs हैं, जो के five साला paper से collect किये गी हैं, इसके बाद हमारे पास उर्दू के MCQs है, उर्दू के MCQs में हिससा नसर है, इसके बाद शेरी इस्तलाहात में काफिया है, है, मतला है, मकता है, यह मैं आपको दिखाता हूँ, यह देखें, यह हमारे पास class 11, lesson one, इसके बाद second one lesson के हमारे पास five five MCQs हैं, बहुत ज्यादे important MCQs हैं, अपनी मदद आप तहद, इसके बाद सर सेयद आहमत खान के हलाको हसाइल, ठीक है, यह हमारे पास है important MCQs, lessons के इसक इसके बाद हमारे पास किसके हैं, जी मरूजी है, हमारे पास किसकी काफिया है, रदीफ है, मतला है, मकता है, ठीक है, इसके बाद हमारे पास है, इसलामियाद कमपल्सरी के, इसलामियाद कमपल्सरी में आपके बास total चार बाप हैं, सबसे पहले बाप अबल बन्यादी अका इसके बाद जो सबसे ज्यादा most important subject है FSE pre medical का pre engineering का and ICS physics का वो है हमारे पास physics physics के आपके पास total कितने chapters है physics के आपके पास 1 to 11 total chapters है इन 11 chapters के हमारे पास important MCQs भी available है chapter 1 के हर एक chapter के 2020 MCQs है ठीक है physics की बात कारूं यह देख लिए chapter 1 के important MCQs है chapter 2 के important MCQs है chapter 3 के हमारे पास important MCQs है ठीक है इसके बाद हम बात करते हैं सबसे ज्यादा सप्लियां gain करने वाला subject है हमारे पास chemistry का chemistry के total आपके पास 11 chapter है हर एक chapter के तकरीबन 10 यह 20 MCQs है जो के past paper से बरी मेनस से collect किये गई है यह आगया chemistry यह आप देख सकते हैं chapter 1 है chapter 2 है हमारे पास chapter 3 है हमारे पास chapter 4 है हमारे पास ठीक हो गया इसके बाद हम बात करते हैं doctors की ये हम बात करने लगे है Ideally की बायिलोजी के हर एक चापटर के कमसखom 20 20 MCQs है मारे पास chapter 1 हमारे पास chapter 2 है हमारे पास chapter 3 है हमारे पास छी इस तरह chapter 4 है इस तरह चाप्टर 5 और 5 थी meowी ठीक है गैस पेपर वाला उसमें मैंने अच्छे टुटोडियल वगरा की डिसकेशन की है सबसे पहले हम बात करते हैं computer science chapter number one के mcqs की इसके बाद हम बात करते हैं chapter number two के important mcqs की इसके बाद हम बात करते हैं chapter number three के important mcqs की ठीक है इसके बाद सबसे last में my favorite subject maths और maths की हमारे पास सारी की सारी videos available हैं यह हमारे पास है maths के total आपके पास 14 chapter 14 chapter के हर chapter के यहां तो 10 mcqs है या 15 या 20 ठीक है chapter number one की important mcqs की बात करते हैं chapter number two के important mcqs की बात करते हैं यहां पर हमारे पास complete first year के important mcqs available है इस वीडियो को लाजमी देखें इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा के आप यह notes कैसे हमसे buy कर सकते हैं इसके बाद मैंने उर्दू की नजमें गजलें मरकजी ख्याल है यह देखें क्लास 11 हिस्साइ नजम के important अशार है हिस्साइ डजल के important अशार है स्यापको सुबाग है स्लीस वगरा है तश्रीए है ठीक है यह मारे पास पैरा graph भी है यह देखें इसके बाद मारे पास एहम खुलासे हैं मरकजी ख्याल हैं रहास्ते हैं इच एड अवरी उर्दू के इसलेबर से रिलेटी इट नोर्स हैं इसके बारे पास सबसे बड़ा चेप्टर है वो कौन से चेप्टर है वो जिन सब्जेक्ट है वो है मारे पास math मारे पास क्या रहा है 1214 चेप्टर है ठीक है math पे यह देखें यह हम किसकी बात करें है f3 के math की बात करें हम ICS के math की बात करें है है और कुछ समझ आ रही है ladies and boys देखें आप चैक्टर नंबर 1 के important short customers है चैक्टर No.2 के important short customers है चाग्र नंबर 2 के important long customers हैं इसके पार चैप्टर No.3 के important चोटकूस्टेंस नं AHplain और जबर 4 के important short customers हैं च Denise वान टू फूर्टीन चैप्टर के एगे शोर्टेंग को मुनमने स्वालों को डिसक्स किया गया है इस वीडियो के अंदर यहां इस नोड्स के अंदर ठीक है यहां भी हमारे कर लास्ट तक है चैप्टर फूर्टीन तक यह देखें चैप्टर नमबर फूर्टीन के ओन नी ओन है इसके आए फॉर्टिक्स की हमारे पाट टोटल लाट चैप्टर तोटल नावन चैप्टर वे क्या है चैप्टर नूमन के देखें बैट शोर्टेंट आ इसके बाद इनर वाले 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 इनर व इसके तोटल चेप्र हैं फॉजिक्स के टोटल लेडिस एंड जेंडलमेन वाइज एंड गर्ल्स मेल्स देखे बताएं नहीं पास टोटल इतने चेप्र हैं 1-11 हमारे पास नोर्स भी कहा हैं 1-11 का यह देखें इसके लिए इसके लिए कौन सी रिकमेंड बुक्स हैं इसके लिए आजीन के बुक्स कर सकते हैं इसके लिए आप टिप्स भी यूज कर सकते हैं इसके लिए आप सबसे माइफ़ेट बुक्स ब्रेन अप्टोडेर भी यूज कर सकते हैं इसके अज़र वालों के गैस पेपर भी यूज कर सकते हैं A plus notes भी आप use कर सकते हैं ठीक है यह ओगी है महरेबस किसी बात physics की बात हो गया अब हम बात करते हैं सब से ज़्यादा सपलियां गेन करने वाले subjects की कौम्स ही है महरेबस कमिस्ट्री लेकिन अगर आप इन notes से प्यारी करेंगे इंचाला तरड़ा you will not have any subject अब देखें चैप्टर नुम्बर वन की इंपोर्टन्ट शोर्ट कस्टन्स है जो इन नोर्स में है अगर आप इसको तरीक अच्छे तरीके से कहले यूगी गें 90 प्लस माफ सही कमिस्टी सब्जेक्ट इन फस्ट इयर अब हम बात करते हैं चैप्टर नुम्बर वन की अउष्टन्स थे गथें चैप्ट्रम थ्रीके सोड लां स्टैंस धीए चैप्टर नुम्बर वहा ओक्ति से अब कहों तक जा रहीए अच्प्टर नुम्ब 1 न antard ऐनि चैप्टर इनलावन कि दख्या इसके है अच्छ दबाद कर दो भींगें इसके पाद हुं बात देरें कि डाक्टरजी ठीक है 1-14 ऐंपके पास छोटेटल ठीक है जी देखें चब्टर ूबर 1 चब्टर 1 के चोट कस्टेंस लिए फेवरेट नहीं है जिसका कोई box नहीं है आप देखें चैप्टर नुमर थी का short में box है लेकिन long में box नहीं है तो इसका मतरब किया है chapter number 3 is not important in long question अच्छा अब हम इसके बात बात करते हैं 1,2,10 chapter of computer science computer science का आपने क्या याद करना है जिसने ICS computer science funding है तो उसने आगे जागे BCS करना है तो वो लाज़मी net से YouTube पे tutorial लाज़मी ले web designing या web development के इसके अगर आपको मफीद मच्वरे चाहिए you can contact me you can ask each and everything engineering field अब हम बात करते हैं computer science की 1,2,10 chapters की देखें 1,2,10 chapter में short questions है, long questions है, short questions है, long questions है, long questions है, and long questions है, chapter 1, chapter 2, chapter 3 और यहां पे हमारे पास कितने हैं, आगे total 7, 8, 9, 10, ठीक है, यह मारे पास total discussion होगी, notes की first year के अब देखें, अब अगर आप इन सम नोट्स को अगर हम collect करें, तो देखें, अगर आप इन सारे notes को आप buy करना चाहते हैं, सारे notes हैं, ठीक है, अगर आप इन सारे notes को अपने गर मंगवाना चाहते हैं, तो अभी इस number पे अपना नाम और अपना address लिखिए, और दो दिन में यह सारे notes आपके गारत भेज़ दिये जाएंगे, और इन notes की जो price है, इन notes की, जिसमें FA, FSE, ICS है, जिसको जो जो subject चाहिए हो, मंगवाले 1500 इन की total price है, ठीक है, इन notes की जो total price है, अगर है, हमारे पास 1500, अगर अगर आप इन notes से त्यारी करते हैं, जो you will gain easily 90 plus marks करें, every subject, thank you so much, take care, गिल्ल आगर मिहनत कीजिएगा, और एक और लाजमी बात क्यादत है, मिहनत इतनी खंशी से करें, कि काम यह भी इसकी धूम बचा लिए, और हमने attempt भी कितने करने थे, जिर 8 short question attempt करने थे, ठीक होगी बात, अच्छा, अब हम बात करते हैं, question number 3, question number 3 में भी बिल्कुल इसी तरह आप से कितने question आएंगे, 8 questions आएंगे, यानिके 8 parts आएंगे, 1, 2, यार सासत बोलने हैं ज़रा, कितने parts हो गए आएंगे बास, total आएंगे बास होगे, 12 पार्स यह कहां से आएंगे आपके बाद चैप्टर नमबर नहीं इस एंगल से नहीं से लिखा जा रहा 4, 6, 7, 8 नहीं लिखके देखते हैं 9 लिखके देखते हैं इस एंगल से नहीं सीखा रहा कदरे बितर है यास यह चीज मेरे अजीज चैप्टर नमबर ठीक हो गया 4, 6, 7, 9 में से आएंगे जिल्दी देखो 4 वाले से देखें जरा कितने आएंगे वो मेरे खुद आया क्यों FSC को मेरे गल पाया 1, 2, 3 पढ़ना मुझे कखना आया पूरा साल पता नहीं कैसे लंगा आया वाँ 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 आप को होते हैं मैं बहुत बड़ा शायद भी हूँ कभी फुरसत में आना तुम फराज हम अपने दिल का हाल बताएंगे तुमें और सारे बताएंगे तुमें अपने रास अच्छा चैप्टर नमबर 4 जी चैप्टर नमबर 4 के अब आपके पास आने वाले हैं शोट कस्टन कहा हैं आगे जी शोट कस्टन लिखवर्ट थैंड तोलिस वाले सबसे पहले इंपोर्टन शोट कस्टन है डिप्रेंटिेट बीड्वील इंट्र obvious कि था पर गायर डायपोलिएपोल डायपोल फोर सीजाल इसके onsबात करते हैं रहलं ऊतार्द डायपोलिएपोल फोर्टी क्लिच बर डासे बरव क्यों तैरती है पानी के उपर अच्छा यहाँ पर होगे हमारे पाद चैप्टर नमबर 4 के MCQs, शोरी, शोर कस्टन्स ठीक है, अब हम बात करते हैं चैप्टर नमबर 6 ओए, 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 चैप्टर नमबर 6 को देखें ज़रा 1, 2, 3, 4, चैप्टर नमबर 6 चैप्टर नमबर 6 के आपके पास total कितने आएंगे चैप्टर नमबर 6 के आपके पास total कितने आएंगे चैप्टर नमबर 6 के आपके पास total है 4 questions आएंगे, ठीक है अब चैप्टर नमबर 6 के जो आपके पास important short question है वो क्या है चैप्टर नबर 6 के केमिकल बॉंड वाला चैप्टर है इसके बाद हमारे पास क्या है यहाँ पे हमारे पास चैप्टर नबर 6 और चैप्टर नबर 4 के 4-4 आप लोग ने अगर अच्छे तरीके से चैप्टर नबर 4 कर लें और चैप्टर नबर 6 कर लें तो आपके एजिली एट कॉस्टन एटम डोस अतनी है माई डियर स्टूडेंस ज्यादा फास्ट तो नहीं हूं मैं फास्ट हूं चले मैं स्लो जाता हूं अब चैप्टर नमबर 7 को छो नमबर 7 को इप effect नमबर के बीएट न हो हास्ट घंप दिफेंगborg बिद्यूट ऑटमी कर चैप्टर नमबर 7 के जो इंपिशोट कर शेड कर रोटन है वह है कई चेप्टन नमबर नाइन बाट करते हैं चैप्टर नमबर नाइन नाइन चैप्टर नमबर नाइन के जो हमारे पास important च्वर्टन है वह है आपके पास what is your molarity गीव इस एक्जांपल डिफ्रेंटियर बिट्वीन र्मुलारिटी और मुलललिटी डिफाइन मोर फ्रेक्शन पार्ट्स पर मिलियन यहां भी हमारे पास चैप्टर नमबर नाइन सल्यूशन वाले चैप्टर कर हमारे पास इंपोर्टन होगे कंप्लीट है शोट क्वेस्टेंज ठीक हो गया बात अच्छा जी अब हम बात करते हैं आगे यहाँ जा हमने कितने डेम्ट करने है शिर्फ 8 वेस्टन डेम्ट करने है बस अब हम बात करते हैं क्वेस्टन नमबर 4 की 1,2,3,4,5,6,7,8,9 बस नाइन में से आपने कितने डेम्ट करने है सिर्फ 6 कितने बाट से हैंगे आपके पास 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 में से आपके पास यह कहां से हैंगे Chapter No. 5, Chapter No. 6 and Chapter No. 5 आएगा Chapter No. 10 आएगा and Chapter No. 11 आएगा ठीक होगी बात यह आपको कहां से cover होंगे Chapter No. 5, Chapter No. 6 and Chapter No. 11 चेप्टर नूमर फाइफ किप्टन आने वाले हैं नाजरीन हाजरीन लेडिसंट जंडर्मंन बॉइस और गॉलस मेलज और फीमेल कितने कुशेंट आएंगे आपके पास चेप्टन नूमर फाइब से चौर कुष्टन आएंगे 1 2 3 4 यह एक आपके पास चेप्टन नूमर 5 मे कि चावर गैशी उजेख डेशार्ज ट्यूप नेचर उफ तोट रेस यह में नारेट प्रॉपर्लिटी ऑफ कफोडर रेस इसके पास हमारे पास अउजन इन्वर्ट एन्ड टोडर रजार मैटीरियल पालिकल वाई वाई उए इएम वाई एम वे एकफोड तूदा इल्क ट् वाइब के इम्पोर्टन प्रफ यिसमें से आपके पास टोटल चार आँगे इन सब शोर्ट कस्टों को आपने लाजमी करना है यकीनी तोर पर करना है यहीं से बोर्टस में याएंगे जिस सारे का सारे पास वेफ़ट से कैरी किये गए हैं अब बात करते हैं चैप्टर नंब 10 के आपके पास जो short question है जी जी बड़े important short question है chapter number 10 के electro chemistry chapter number 7 है ये 9th class में define oxidation state with example calculate oxidation number of sulfur calculate oxidation number of chromium in compounds determine the oxidation number of phosphorus ये हमारे पास chapter number 10 के important तरीन short questions है important तरीन short question है अब हम बात करते हैं chapter number 11 की 102 यह हैगा आपके पास chapter number 11 chapter number 11 में से कितने short question हैंगे सिर्फ दो short question हैंगे chapter number 11 में से reaction kinetics सबसे पहला है what is rate of reaction also give name of four physical method used to determine the rate of reaction differentiate between average and instantaneous rate of reaction what is specific rate constant or velocity constant what is meant by reaction give example यहां पर हमारे पास complete होते हैं chapter number 11 के short question इसमें से आपने कितने solve करने हैं इसमें से आपने सिर्फ अटेंप्ट करने हैं total six attempt करने हैं अगर आप ऐसा करें chapter 5 और chapter 10 को भी अच्छे तरीके से कर लें तो you will attempt easily six parts of each question 4 number 4 अब हम बात करते हैं long questions की यह हैगा आपके पास question number 5 का A और B पार्ट इसके बात होगा पास question number eight का A और B पार्ट और इसके बाद आएगा आपके पास questionРЕ 9 का A और B पार्ट ठीक होगी बात अब question number five के जो आपके पास A और B पार्ट आएंगे यह कहां से आने है question number five के देख ले question number 5 के A और B पार्ट आपके पास आएंगे chapter 1 और chapter 4 में से ठीक होगी बात, अब इसके बात question number 6 का आपके पास आएगा 3 और 5 में से, अभी मैं अपताता हूँ इसको लोंग में कैसे कनने आपने question number 7 आपके पास आएगा 6 और 7 में से, ठीक है यह हम 7 लिखते हो complete यहाँ पे, और question number 8 आपके पास आएगा 8 और 10 चैप्टर में से और question number 9 आपके पास आएगा 9 और 11 में से, ठीक है यह complete pairing होगी, question number 5 आपके पास आएगा 1 और 4 चैप्टर में से, 3 और 5 में से, 6 और 7 में से 8 आएगा आगे पस 8 और 10 में से और 9 आगे पस आ रहा है 9 और 11 में से ladies and gentlemen chapter number 1 के जो important long a well-known idea gas is enclosed in container having value value is 500 centimeter cube of ST2 mg reactor with HCCI to hydrogen gas number 3 NH3 can be produced by heating together to ये मारे पस important 3 long question है why limestone CA CO3 is roasted quick lime CO2 is produced according to the following equation ठीक है अब याद रखे अब जितने ही मैं मेनत के साथ आपको ये काम करवा रहा हूँ ना अब आपने भी उतनी ही मेनत दिखानी है और 85 out of sorry 85 में से आपने number ले गयाने 75 प्लस मार्स इन शोर्ट के को पत्के तरीके से कर लें यहीं से आएंगे बाद में ना कहना कि हमें किसी ने कोई गैस पूस नहीं दिए 100% इन्शाला तर्ला यहीं में से आएगे चैप्टर नबर 4 के जो आपके पास important long question है वह 100% उसी में से आएंगे जो मैं आपको बता रहा हूँ चैप्टर नबर 4 के जो आपके पास important long question है what is meant by the terms of hydrogen bonding how does hydrogen bonding explain the properties of proteins monometric method of determination of vapor pressure of liquid diagram define liquid crystals and write their uses write down the properties of ionic solid covalent solid with their properties molecular solid give their properties and examples यह होगे है मारे पास chapter number 1 और chapter number 4 के clear होगा ठीक है अब हम बात करते हैं question number 6 chapter number 3 में से आएगा chapter number 3 के जो मारे पास important long question है prove general gas equation PV over nRT calculate mass in decimeter cube of nH gas state Dalton law of partial pressure यह मारे पास important तरीन short question है gram law of diffusion यह मारे पास important तरीन long question होगे लाजमी करने हैं इसके पास chapter number 5 को discuss करते हैं chapter number 5 chapter number 5 है मारे पास discuss the properties of the thore raise how are positive raise are produced in discharge to give properties of these raise यह मारे पास chapter number 3 हो गया और chapter number 5 हो गया अब हम बात करते हैं chapter number 6 की chapter number 6 की जो आपके पास long question है explain ionization energy giving one example also describe its periodic trend why write the main postulates of violence shell electrons pair theory give four postulates of violence shell theory respectively यह मारे पास chapter number 6 हो गया अब हम बात करते हैं chapter number 7 chapter number 7 में हमारे पास सबसे पहले what is the law of thermodynamics प्रूब डेल्टा ये ओवर क्यों भी प्रूब डेल्टा ये ओवर क्यों वी अच्छा एंट डिफाइन फॉल्पी एंड प्रूब डेल्टा एच्छ ठीक है यहां भी होगे अब हम बात करते हैं डेल्टा ये अपके पास लॉंग क्यों उपपर्टेंट्स में ऐबात करते हैं chapter 10 के हमारे पास मेल्टन फॉम कलोडीड एंड कंस्रक्टीड सॉलूशन ओफ सोडियम कलोडाइड डिफाइन स्टेंडर्ड अइड्रोजन इलक्ट्रोड यह मारे पास इंपोर्टन तरीन लोंग कस्टन है अब आगए हम बात करते हैं 9 और 11 की 9 वाला हमारे पास चाप्टर नमबर 11 की बात करते हैं लोंग कस्टन में चाप्टर नमबर 11 है मारे पास define the order of reaction and give one example of first and second and third order of reaction ठीक है यहाँ भी हमारे पास complete हो गई first year committee paper pattern pairing scheme and guest paper इससे related आपका कोई भी question होगा तो आप मुस्से question कर सकते हैं इन्शालब अला उसका आपको रिप्लाई भी आएगा अपना अपने बाज दैन का बहुत ज़्यार रखिए और अपना ही मेनत करते रहें पाकिस्तान जिन्दाबार ये तो अब्दुल बारी है ये तो अच्छा बच्चा है ये दुआये सिखता है अच्छी बाते बताता है सुभा जल्दी ये उठता है ये ब्रश भी करता है ये दूज भी पीता है